क्या हाल है मित्रों? महंगे पेट्रोल की वजह से सबसे ज़्यादा टू व्हीलर चलाने वाले परेशान हैं। अब हर कोई माइलेज के पीछे भाग रहा है। बाजार में माइलेज वाली कई बाइक्स है, लेकिन स्कूटर को लेकर ये मामला थोड़ा अलग है। क्या आपको पता है भारत में सबसे ज़्यादा माइलेज देने वाली स्कूटी कौन कौन सी है? तो आज हम ऐसे ही पांच स्कूटर्स लेकर आए हैं जो माइलेज में बेहतर है और कीमत भी ज़्यादा नहीं है। तो बात करें पहले की, तो ये है Suzuki S S one twenty five. Suzuki S S one twenty five की शुरुआती कीमत करीब करीब तिहत्तर हज़ार रुपये के आसपास है। ये स्कूटर चार वेरिएंट और छः कलर में उपलब्ध है। एक सौ पच्चीस सीसी इंजन के साथ ये सबसे ज़्यादा माइलेज देने वाली स्कूटी है। कंपनी दावा करती है कि ये स्कूटी चौंसठ किलोमीटर तक चल सकती है एक लीटर पेट्रोल में। अब बात करें नंबर दो की, तो ये है Yamaha Fascino one twenty five F I. Yamaha Fascino one twenty five F I की भारत में एक्स शोरूम कीमत बहत्तर हज़ार रुपये के आसपास है। ये दिखने में काफ़ी शानदार है, जिससे यंग जनरेशन में इस स्कूटर को लेकर थोड़ा सा क्रेज है। 125 सीसी के सेगमेंट में बेहतर माइलेज के लिए Yamaha Fascino one twenty five F I scooty अपनी पहचान बना चुकी है। कंपनी के माने तो ये स्कूटर तिरसठ किलोमीटर पर लीटर माइलेज देती है। नंबर तीन पर आता है हीरो प्लेजर प्लस। दुनिया की सबसे बड़ी टू व्हीलर निर्माता company Hero MotoCorp Pleasure Plus scooter तिरसठ किलोमीटर का माइलेज देने में सक्षम है। ये स्कूटर तीन वेरिएंट में आता है। स्कूटर में 110.9 सीसी की कैपेसिटी वाला सिंगल सिलेंडर इंजन का प्रयोग किया गया है, जो कि 8.1 पीएस की पावर और 8.7 एनएम का टॉर्क जनरेट करता है। कीमत की बात करें तो दिल्ली में इसकी शुरुआती कीमत अट्ठावन हजार नौ सौ रुपए है। नंबर चार पर आता है TVS Scooty Pep Plus. TVS का यह स्कूटर माइलेज में बेहतर के साथ साथ ग्राहकों की जेब पर भी भारी नहीं पड़ती। टीवीएस स्कूटी पेप प्लस में कंपनी पैंसठ किलोमीटर प्रति लीटर माइलेज का दावा करती है। इसमें 87.8 सीसी की कैपेसिटी का सिंगल सिलेंडर वाला इंजन दिया गया है, जो कि 5.4 पीएस की पावर और 6.5 एनएम का पीक टॉर्क जनरेट करता है। भारतीय बाजार में इसकी एक्स शोरूम कीमत करीब करीब छप्पन हजार रुपए है। नंबर पांच पर आती है होंडा डियो। माइलेज की दौड़ में आप होंडा डियो को तो भूल ही नहीं सकते। ये स्कूटर करीब पचपन किलोमीटर प्रति लीटर माइलेज देती है। कंपनी ने हाल ही में इसको नए लुक में लॉन्च किया है। 110 सीसी इंजन वाले होंडा डियो की दिल्ली में एक्स शोरूम कीमत तिरसठ हजार दो सौ तिहत्तर रुपए के आसपास है। इसके अलावा होंडा एक्टिवा भी 60 किलोमीटर की माइलेज देने में सक्षम है। तो गाइज कमेंट करके बताओ इन पांचों में से आपको सबसे बढ़िया कौन सी लगती है, किसकी कीमत सबसे कम है या आपकी क्या प्रेफरेंस है। गाइज अगर आप शॉर्ट में ऑटो अपडेट्स को देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। आज की वीडियो के लिए इतना ही। राम राम।